तो यार आजकल मार्केट में कई सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मौजूद है जो कि आपको zero balance saving account open करने की सुविधा देते हैं। आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको बैंक ऑफ महाराष्ट्र में online zero balance saving account कैसे ओपन कर सकते हैं, इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। दोस्तों यहां पर हमने कंप्लीट प्रोसेस बताया है कि कैसे आप वीडियो केवाईसी के माध्यम से बैंक ऑफ महाराष्ट्र में ऑनलाइन सेविंग अकाउंट ओपन करेंगे, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, eligibility क्राइटेरिया क्या लगेगा और यहाँ पर आपको क्या क्या बेनिफिट्स फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों बैंक ऑफ महाराष्ट्र में जैसे आप अपना अकाउंट की फुल केवाईसी कर लेते हैं तो इसके बाद आप इस अकाउंट का इस्तेमाल लाइफ टाइम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको mobile banking, internet banking, debit card और चेकबुक जैसी सभी सुविधाएं देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ गाइस आप गूगल प्ले स्टोर पर मौजूद बैंक ऑफ महाराष्ट्र की महा मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से आप अपने अकाउंट को यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड का बिल पेमेंट कर सकते हैं। इसके साथ ही आप पैसे भेजने के लिए भी इस अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कई सारी सुविधाएं आपको इस बैंक अकाउंट में देखने को मिलने वाली है। अगर आप आईएमपीएस की सहायता से पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो वो भी कर पाएंगे। इंस्टा फंड बैंक ट्रांसफ़र करने की सुविधा भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। इंटरनेशनल बैंक अकाउंट ट्रांसफ़र करने की सुविधा भी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। एनईएफटी की सहायता से आप 24 आवर्स किसी भी समय पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको बैंक ऑफ महाराष्ट्र में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करना है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र में ऑनलाइन सेविंग अकाउंट ओपनिंग करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में गूगल पे सर्च करेंगे बैंक ऑफ महाराष्ट्र। इसके बाद आपके सामने बैंक ऑफ महाराष्ट्र की ऑफिशियल वेबसाइट आती है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेना है। इसका लिंक हम आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे, वहां से भी आप इजीली इस अकाउंट को ओपनिंग कर सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग करने के लिए यहाँ पे आपको ऑनलाइन एसबीआई अकाउंट करके देखने को मिल जाता है, तो जस्ट आप इसी ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पे आपको दो अकाउंट देखने को मिल जाती है। एक है ऑनलाइन सेविंग अकाउंट जो कि आपका एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट होने वाला है, और एक यहाँ पे आपको वीडियो के वाइस अकाउंट देखने को मिल जाता है। आपको पहले थोड़े से इसके बेनिफिट्स के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे आपको टेली बैंकिंग की सुविधा देखने को मिल जाती है, आपको एसएमएस बैंकिंग की सुविधा देखने को मिल जाएगी, इंटरनेट बैंकिंग का सुविधा का आप लाभ ले सकते हैं, मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के लिए भी यहीं से आवेदन कर सकते हैं, डिपॉजिट इंश्योरेंस की सुविधा भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आप recharge, bill payment, electricity bill payment वगैरह करने के लिए इस बैंक अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं और 24 आवर्स यहाँ पे आपको पैसे ट्रांसफ़र करने की सुविधा भी देखने को मिल जाती है। आप यूपीआई से चाहे तो पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आईएमपीएस से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, एनईएफटी से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। साथ ही साथ गाइस यहाँ पे आपको डिमांड ड्राफ्ट की फैसिलिटी भी देखने को मिल जाती है। इस बैंक में कोई भी एक इंडिविजुअल व्यक्ति अपना अकाउंट ओपन कर सकता है। अगर आपकी उम्र 18 साल से अधिक है तो फिर आप आसानी से इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। eligibility क्राइटेरिया थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे इस अकाउंट की सिर्फ यही है, अगर आप चाहे तो अपना अकाउंट अपने नज़दीकी ब्रांच में जा कर के आप अपना identity proof, address proof document को जमा करके वहाँ से भी अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग करने के लिए आपके पास में दो फोटोग्राफ होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, फॉर्म सिक्सटी या फिर पैन कार्ड का आप उपयोग कर सकते हैं एक न्यू सेविंग अकाउंट ओपनिंग करने के लिए। थोड़े से मैं आपको यहाँ पे documents के बारे में बता देता हूँ। तो आप यहाँ पे documents में बताए गए हैं जैसे कि इंडिविजुअल व्यक्ति को passport, PAN card, voter ID card, driving licence, job NREGA job card, letter issued by the unique Aadhaar card का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके साथ ही यहाँ पे आपको एड्रेस प्रूफ के लिए जैसे टेलीफोन बिल हो गया, बैंक अकाउंट स्टेटमेंट हो गया, इसके साथ ही इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर राशन कार्ड हो गया। अगर आपके पास में कोई भी ये डॉक्यूमेंट है तो फिर आप आसानी से इस बैंक में अपना सेविंग अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं। अगर आप माइनर है, आपकी उम्र अठारह साल से कम है, तो ऐसे में आप अपने गार्डियंस की डिटेल एंटर करके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और यदि आप इलिटरेट पर्सन हैं तब भी आप अपना गार्डियंस की डिटेल एंटर करके तब भी आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। गाइस अभी मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आपको इस बैंक में अपना अकाउंट ओपन करना है। इस बैंक में अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको ओपन एस बी अकाउंट करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। जस्ट आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। जस्ट आप वेट करेंगे। यहाँ पे बताया गया branch branch of your choice, आप जो ब्रांच है वो चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट देखने को मिल जाता है। Net banking, mobile banking, digital transaction करने की सुविधा देखने को मिल जाती है। कार्डलेस इंस्टेंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे बताइए अकाउंट ओपनिंग करने के लिए आधार कार्ड होना चाहिए आपके पास में ओरिजिनल, और ओरिजिनल ही पैन कार्ड होना चाहिए। सिग्नेचर यहाँ पे आपको वाइट पेपर पर करके दिखाने होंगे। अकाउंट ओपनिंग करने के लिए यहाँ पे लेट्स गो बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पे अब भी आपको लैंग्वेज चूज़ कर लेनी है। आप चाहे तो हिंदी भाषा को भी यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं या फिर चाहे तो आप इंग्लिश को भी यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग करने के लिए मैंने यहाँ पे इंग्लिश भाषा को चुना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होगी। यहाँ पे अकाउंट सेक्शन से सेविंग अकाउंट पहले से यहाँ पे सिलेक्ट होगा। इसके बाद आप अपने नज़दीकी ब्रांच को यहाँ पे चुन लेंगे। जो भी आपके नज़दीकी ब्रांच है वो आप यहाँ पे चुन लेंगे। देन यहाँ पे आपको सिलेक्ट ब्रांच करके देखने को मिल जाती है जिस भी स्टेट में आप रहते हैं अभी, तो सभी स्टेट यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। गाइज़ अभी हमारी जो दिल्ली के आसपास है तो हम यहाँ पे दिल्ली को चूज़ कर लेते हैं। सिलेक्ट सिटी पर आप क्लिक करेंगे और जो भी आपके नज़दीकी जितनी भी ब्रांच होगी वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। आप अपने हिसाब से कोई भी आप यहाँ पे एंटर कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे यमुना विहार को एंटर कर लेता हूँ। सिलेक्ट ब्रांच पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सिलेक्ट ब्रांच पर क्लिक करेंगे, यमुना विहार पर जस्ट इस तरीके से ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जो भी आपके आसपास होगी इस तरीके से आप एंटर कर लेंगे। देन आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। अब आपको यहाँ पे आठ स्टेप्स को कंप्लीट करना होगा।
जिसमें आपको अलग अलग स्टेप्स में अलग अलग जानकारी एंटर करनी होगी। गाइज़ अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। और गाइज़ आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि आगे हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको इस अकाउंट की वीडियो केवाईसी करनी है। और कोई भी दिक्कत होती है तो नीचे कमेंट 24/7 आवर्स खुला हुआ है, तो कभी भी चाहे आप कमेंट नीचे अवश्य कीजिए अगर आपको अकाउंट ओपनिंग करने में किसी भी तरह की समस्या होती है। तो चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको कस्टमर इन्फॉर्मेशन एंटर करनी है। सबसे पहले आप यहाँ पे टाइटल चूज़ करेंगे। अगर आप एक नॉर्मल व्यक्ति है तो मिस्टर चूज़ कर सकते हैं, अगर आप एक औरत है तो यहाँ पे मिसिज, मिस जो भी चाहेगा इस यहाँ पे आप अपने नाम के आगे जो भी लगाते हैं वो आप चूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो यहाँ पे हम मिस्टर चूज़ कर लेते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम यहाँ पे एंटर कर लेना होगा, जिसके लिए यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम एंटर करेंगे। तो चलिए गाइस मैं अपना अपना नाम यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। इसके बाद आप मिडल नेम चाहे तो आप एंटर कर सकते हैं, अन्यथा आप इसे ऐसे के ऐसे छोड़ सकते हैं। इसके बाद अपना लास्ट नेम एंटर करेंगे। चलिए मैं अपना लास्ट नेम यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। जैसे आप अपना लास्ट नेम एंटर करेंगे, इसके बाद अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर लेना है, वो जो कि आधार कार्ड से लिंक है। थोड़ा से नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे मोबाइल नंबर सेक्शन के अंदर अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देंगे। तो चलिए गाइज़ मैंने अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दिया है। इसके बाद गाइज़ आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर कर लेनी होगी। जस्ट ईमेल आईडी पर क्लिक करेंगे और अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको जो टर्म्स ऑफ कंडीशन है, थोड़ा सा इस तरीके से पेज को ऊपर की तरफ क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो टर्म्स ऑफ कंडीशन है जस्ट इस टर्म्स ऑफ कंडीशन पर क्लिक करेंगे। दोबारा से इस पर फिर क्लिक करेंगे और फिर से इस पर क्लिक कर देना है। तीनों टर्म्स ऑफ कंडीशन पर क्लिक करने के बाद देन आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाता है, उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर कर देना है। उसको आपको एंटर करेंगे, देन नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको अपना यहाँ पे डॉक्यूमेंट में अपना पैन कार्ड नंबर, यहाँ पे जो है आपका पैन कार्ड, उसका एक फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करना होगा, जिसके लिए आपको यहाँ पे फ़ोटो में जाएंगे और यहाँ पे अपना फाइल सेक्शन से आपको अपना पैन कार्ड का एक फ़ोटो यहाँ पे अपलोड कर देना है। देन नीचे आपको एक सेक्शन देखने को मिलेगा, इसमें आपको अपना PAN card number, Aadhaar card number enter कर देना है। देन नेक्स्ट बटन पर जैसे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे प्रोसीड बटन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे बताया गया कि अब आपको अकाउंट ओपन करने के लिए इस अकाउंट की केवाईसी करनी होगी, जिसके लिए केवाईसी करने के लिए आपके आधार कार्ड से आपको ओटीपी वेरिफिकेशन करना होगा। तो ये कुछ बेसिक्स डिटेल है जिन्हें आप एंटर करेंगे। देन आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे छः अंकों का जो ओटीपी आता है उसको एंटर करेंगे। देन नेक्स्ट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, अब आपको अपना कम्युनिकेशन और परमानेंट एड्रेस इस सेक्शन पर क्लिक करके देन आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे फिर से कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। जस्ट आप वेट करेंगे। इसके बाद गाइस यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल एंटर करनी होगी, जिसमें आपको मैरिटल स्टेटस चूज़ कर लेना है। इसके साथ ही आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप किस रिलीजन से बिलोंग करते हैं, वो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, वो आप एंटर करेंगे।
देन यहाँ पे आपकी कास्ट पूछी जाएगी, वो आपको चूज़ कर लेना है और आप क्या काम करते हैं ऑक्यूपेशन डिटेल के अंदर ये आपको बेसिक्स डिटेल एंटर कर लिया। यदि आप एक स्टूडेंट तो स्टूडेंट यहाँ पे टाइप कर लेना है। देन आपको अपनी एनुअल इनकम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है कि आप कितना कमा लेते हैं साल भर में, तो वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे आप ये बेसिक्स डिटेल को एंटर करेंगे, देन यहाँ पे नीचे आपको कुछ और अन्य इन्फॉर्मेशन है, इन्हें आप एंटर करेंगे। आपके आसपास जो भी ब्रांच है उसकी डिटेल को आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है। देन इस सभी डिटेल एंटर करने के बाद आप अपनी नीचे आपको एक डेट ऑफ बर्थ ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे कैलेंडर से अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करेंगे। देन नीचे आपको एक सिग्नेचर ऑप्शन देखने को मिलता है और जो टर्म्स ऑफ कंडीशन है इस पर क्लिक करके देन यहाँ पे सिग्नेचर ऑप्शन पर क्लिक करके सिग्नेचर को अपलोड कर देंगे। देन यहाँ पे आपको सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाता है। जस्ट आप वेट करेंगे, देन आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको नॉमिनी डिटेल एंटर कर लेनी है। आप चाहे तो बाद में भी नॉमिनेशन डिटेल एंटर कर सकते हैं, अन्यथा यहाँ पे नॉमिनी का नाम, नॉमिनी के साथ क्या रिलेशन है, नॉमिनी यदि आपके साथ रहता तो सेम एज एड्रेस पर क्लिक करेंगे और देन नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको एंटर कर लेना होगा रीज़न, और गाइस यहाँ पे आप एंटर कर देंगे इस तरीके से कि आप एक न्यू अकाउंट ओपन करना चाहते हैं और कोई भी अपडेट चाहते हैं तो वो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। देन नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे आपकी सेल, यहाँ पे कुछ टर्म्स ऑफ कंडीशन है, परमिशंस को अलो करेंगे और अपनी यहाँ पे आपको एक लाइव फ़ोटो कैप्चर करनी होगी, जिसके लिए आपको यहाँ पे जो ओवल बना हुआ है इसके अंदर आपको एक फ़ोटो अपना लाइव कैप्चर कर लेना है और then tap to capture option पर क्लिक करेंगे, आपका फ़ोटो यहाँ पे लाइव कैप्चर हो जाएगा। जैसे ही आपका फ़ोटो यहाँ पे अगर सही है तो ठीक है, अन्यथा आप दोबारा से इसी तरीके से आप बिल्कुल साफ़ सुथरा फ़ोटो यहाँ पे आप अपना कैप्चर कर लेंगे। जैसे आप फ़ोटो कैप्चर हो जाती है, ऑथेंटिकेट पिक्चर पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। जैसे ही प्रोसेसिंग कंप्लीट होती है तो गाइस यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा सा स्लो हो सकता है, इसलिए जस्ट आप वेट कर लीजिए थोड़ा सा। जस्ट प्रोसेसिंग कंप्लीट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, इसलिए आपको पेज को बैक नहीं करना है, अन्यथा आपको सभी डिटेल दोबारा से एंटर करनी होगी। तो अभी हमारा इंटरनेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है गाइज। अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका अकाउंट कंग्रेचुलेसन का मैसेज देखने को मिल गया। यहाँ पे आपको कस्टमर आईडी, अकाउंट नंबर देखने को मिल जाता है। अकाउंट ओपनिंग होने के बाद अब आपको गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको सर्च बॉक्स को ओपन करेंगे और सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे Bank Of Maharashtra. इसकी मोबाइल एप्लीकेशन को अब आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप इस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे, इसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से सर्च बॉक्स देखने को मिल जाएगा और यहाँ से आप मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे गाइस आप ओपन करेंगे इस मोबाइल एप्लीकेशन को, यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप भी जो आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म था, यहाँ पे आपको अपना यूज़र आईडी पासवर्ड एंटर कर लेना है, देन सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप इस बैंक अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करना है और कैसे आप इसकी सहायता से बिल पेमेंट कर सकते हैं, अपने डेबिट कार्ड को कैसे आप मैनेज कर सकते हैं और इस अकाउंट का उपयोग कैसे कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, जहाँ पर मैंने आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताया हुआ है कि कैसे आप Bank Of Maharashtra में ऑनलाइन सेविंग अकाउंट ओपन करेंगे। यदि आपको Bank Of Maharashtra में ऑनलाइन सेविंग अकाउंट ओपनिंग करने में किसी भी तरह की समस्या आती है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.